So hello guys, my name is Ashu Kushwaha and this is the part 8th of passive voice. Before this I have uploaded 7 videos of passive voice. You are to watch all the videos but you must watch first video because I have told you everything about passive voice in details in that video. In today's video I will tell you passive voice of future perfect tense. Guys जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं passive voice दो तरीकों से बताता हूँ, जिसमें पहला तरीका होता है Active से पैसिव बनाना और दूसरा तरीका होता है पैसिव हिंदी से पैसिव इंग्लिश बनाना, यानी कि this type of sentences बनाना। तो गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि इस टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है। तो इस टेंस की passive voice की हेल्पिंग वर्ब होती है will have been और शैल have been. ये चीज़ आपको याद रखना है, यानी कि फ्यूचर परफेक्ट टेंस के passive voice की helping verb will have been और शैल have been होती है। और जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा कि वर्ब का हमेशा थर्ड फॉर्म ही लगता है, कोई भी passive voice हो। अब यहाँ पे मैं आप लोगों को चेंज ऑफ प्रोनाउंस के बारे में बताता हूँ। आपने बहुत ही अच्छे से अब तक लर्न करनी होगी, अगर नहीं किए तो अभी याद कर लीजिए। इसके बाद में यहाँ पे ये स्ट्रक्चर दिया हुआ है, स्ट्रक्चर को भी आपने बहुत ही अच्छे से समझ लिया होगा। अगर आपने अभी तक स्ट्रक्चर को नहीं समझा है तो अभी के अभी स्ट्रक्चर को समझ लीजिए। सिर्फ एक चीज़ मेनली याद रखिएगा कि सब्जेक्ट की जगह पे ऑब्जेक्ट चला जाता है और ऑब्जेक्ट की जगह पे सब्जेक्ट आ जाता है। और अब मैं आप लोगों को सेंटेंस बना करके समझाता हूँ। तो यहाँ पे पहला सेंटेंस लिखा हुआ है they will, one minute, they will have jumped in the river, यानी कि वे नदी में कूद चुके होंगे। तो हम इस सेंटेंस का passive voice बनाएंगे तो सबसे पहले हमें एक चीज़ याद रखनी है। यहाँ पे आप लोग राइट साइड में आप लोग स्ट्रक्चर देख सकते हैं और लेफ्ट साइड में आप लोग चेंज ऑफ प्रोनाउंस देख सकते हैं। इनको देख करके आप लोग इस सेंटेंस को पैसिव में चेंज करेंगे। तो सबसे पहले हमें ढूंढना होगा इसमें ऑब्जेक्ट क्या है। तो यहाँ से यहाँ तक ये ऑब्जेक्ट है। आप लोगों को मैं बता देता हूँ ये ऑब्जेक्ट है और अभी आपको करना क्या कि ऑब्जेक्ट को सबसे आगे लेके जाना है। तो ऑब्जेक्ट सबसे आगे आ गया, आप लोग स्ट्रक्चर में देख सकते हो। इसके बाद में आप लोगों को ऑब्जेक्ट के अनुसार ही यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब लगाना है। तो मैंने क्या किया है कि हेल्पिंग वर्ब लगा दी यहाँ पे will have been, तो सेंटेंस बन गया in the river will have been, ठीक है। इसके बाद में आप लोगों को मैंने बताया कि हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म लगता है, तो यहाँ पे लगा दिया जम्प्ड, ठीक है। अब चेंज ऑफ प्रोनाउंस को देखिए, इसके अलावा ये यहाँ पे सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट जब जाएगा ऑब्जेक्ट की जगह पे तो चेंज होकर के जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं चेंज ऑफ प्रोनाउंस में, यानी कि जो ब्रैकेट बना हुआ है चेंज ऑफ प्रोनाउंस का, उसमें देख सकते हैं तो उसमें दे का जो चेंज होता है वो देम में होता है। तो इस तरीके से सेंटेंस हमारा कंप्लीट हो चुका है और सेंटेंस बन चुका है in the river will have been jumped by them, यानी कि नदी में उनके द्वारा कूदा जा चुका होगा। इसके बाद में अगला सेंटेंस, एक और सेंटेंस यहाँ पे दिया हुआ है, आप इस सेंटेंस को भी पैसिव में ट्रांसलेट कीजिएगा। वन मिनट, यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे एक और सेंटेंस दिया हुआ है, पैसिव में इसको भी ट्रांसलेट करना है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है he will have crossed the road, यानी कि वह रोड क्रॉस कर चुका होगा। अब इस सेंटेंस को हम लोग पैसिव में चेंज करेंगे तो सबसे पहले इसमें देखते हैं सब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है और वर्ब क्या है, हेल्पिंग वर्ब क्या है। तो यहाँ पे देखिए ही जो है ये सब्जेक्ट है, ये will have helping verb है, क्रॉस्ड ये एक वर्ब है और द रोड ये एक ऑब्जेक्ट है। तो आपको पता है कि ऑब्जेक्ट आगे आ जाता है, तो यहाँ से हमने उठाया और ऑब्जेक्ट यहाँ पे लिख दिया। इसी ऑब्जेक्ट के अनुसार यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब लिख दी जाएगी। तो हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे होगी will have been या फिर सेल have been. तो आपको पता है कि यहाँ पे लगेगा will have been, तो हमने यहाँ पे will have been लगा दिया है। इसके बाद में लगाना है वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो हमने यहाँ पे वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा दिया है, क्रॉस का थर्ड फॉर्म क्रॉस्ड। और यहाँ पे हो जाएगा जो आप लोग देख सकते हैं कि बाय हिम, ये यहाँ पे ही के बदले में यानी कि चेंज ऑफ प्रोनाउन के बदले में यहाँ पे आया है हिम। तो इस तरीके से ये सेंटेंस हमारा कंप्लीट हो चुका है और सेंटेंस बना है the road will have been crossed by him, यानी कि रोड उसके द्वारा पार की जा चुकी होगी। तो इस तरीके से यहाँ तक सेंटेंस हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद में मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कैसे आप लोग स्पीकिंग passive voice को बनाएंगे। तो यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा हुआ है युद्ध शुरू किया जा चुका होगा। अब यहाँ पे पता नहीं है किसके द्वारा किया जा चुका होगा, लेकिन ये सेंटेंस हमारा passive voice में है, यानी कि इस सेंटेंस में सब्जेक्ट नहीं दिया हुआ है, तो ऑब्जेक्ट से स्टार्टिंग होती है passive voice की, तो इसमें प्रॉब्लम वाली कोई बात नहीं है। तो आप लोग यहाँ पे देखिए ऑब्जेक्ट, फिर हेल्पिंग वर्ब ऑब्जेक्ट के अनुसार ही लगाना है, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म, और इसके बाद में अगर सब्जेक्ट दिया होता है तो यहाँ पे सब्जेक्ट लगा देते हैं। अब हम इस सेंटेंस की passive voice बनाएंगे तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दो तरीके से passive voice बना हुआ है, जिसमें पहला जो तरीका है वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है और दूसरे तरीके से भी पैसिव बनाया जा सकता है, लेकिन मैं पहला तरीका मेन मानता हूँ क्योंकि ये एक सेंटेंस से रिलेटेड है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिख दिया, यानी कि ऑब्जेक्ट हो गया युद्ध। ठीक है, इसके बाद में इसी वार के हिसाब से यानी कि युद्ध के हिसाब से यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब लगा दी will have been, यानी कि वॉर will have been. अब शुरू किया जाना, ये हो गया शुरू करना होता है, बिगन मीन्स, तो बिगन का थर्ड फॉर्म होता है बिगन, यानी कि war will have been begun, तो युद्ध शुरू किया जा चुका होगा। इसके बाद में यहाँ पे लिखा हुआ है war must have been begun, तो यहाँ पे इस सेंटेंस को भी हम इसी तरीके से बना देंगे। इसके बाद में यहाँ पे देखिए एक और सेंटेंस लिखा हुआ है आईपीएल शुरू हो चुका होगा। अब इस सेंटेंस को सुन करके कई लोगों के दिल में ठंडक पहुंची होगी और कई लोग सोच रहे होंगे यार कब शुरू होगा, दूसरे ही ख्वाबों में पहुंच गए होंगे, जैसे कि मैं अभी पहुंच गया था। खैर छोड़िए ये बातें, पता नहीं कब होगा आईपीएल, वेट करते हैं दोनों लोग, सभी लोग <laughs> दोनों लोग क्या। अब यहाँ पे देखिए आईपीएल शुरू हो चुका होगा, तो आईपीएल जो है वो यह ऑब्जेक्ट है, शुरू होना ये एक वर्ब है। तो आइए इस सेंटेंस को बनाते हैं। तो सबसे पहले आईपीएल लिख देंगे, आईपीएल ऑब्जेक्ट हमने लिख दिया और ऑब्जेक्ट के अनुसार हम लोग यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे। तो आपको पता है कि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब हम will have been लगाएंगे और इसके बाद में यहाँ पे हम लोग लगा देते हैं लास्ट में वर्ब, तो यहाँ पे वर्ब हो जाएगी स्टार्ट और स्टार्ट का थर्ड फॉर्म स्टार्टेड, यानी कि IPL will have been started. और मैं ये बता रहा हूँ नेक्स्ट ईयर के लिए कि नेक्स्ट ईयर में ये तो ख़त्म भी हो गया होगा <laughs> स्टार्ट होना क्या। इसके बाद में यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है स्कूल अगली साल तक खोले जा चुके होंगे। तो अब इस सेंटेंस को बनाना है तो सबसे पहले इसमें ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट है स्कूल, तो यहाँ पे हमने किया स्कूल्स, ठीक है, स्कूल्स लिख दिया है। स्कूल्स के बाद में इसकी हम इसके लिए हम लोग हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे तो will have been, यानी कि स्कूल्स will have been. अब इसके बाद में वर्ब लगाना है तो ओपनड, यानी कि स्कूल खोले जा चुके होंगे। अब हमें बाकी का लिखना है अगली साल तक, तो फिर टिल नेक्स्ट ईयर, यानी कि यहाँ तक हमने ये वाला सेंटेंस कंप्लीट कर लिया। तो schools will have been opened till next year. अब इसके बाद में यहाँ पे देखिए कोर्स कंप्लीट करवाया जा चुका होगा, यानी कि अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो तो आप लोगों को एक घाटा होगा कि कोर्स तब तक कंप्लीट हो चुका होगा। तो आप लोग देख सकते हैं कि मैं day by day course complete करवाता जा रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए अब मैं इस सेंटेंस को पैसिव में बनाता हूँ, यानी कि पैसिव में तो पहले ही से बना हुआ है, लेकिन अब इसको इंग्लिश में बनाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए कोर्स, तो कोर्स जो है ये एक ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट लिख दिया। अब इसके बाद में इसकी हम हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे तो will have been. अब कंप्लीट करवाना यानी कि पूरा करवाना, इसकी इंग्लिश होगी कंप्लीट, तो यहाँ पे हमने थर्ड फॉर्म लगाना होगा तो कंप्लीटेड हो जाएगा। तो course will have been completed. तो इस तरीके से ये सेंटेंस हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब आप लोग एक काम कर सकते हो, इन सेंटेंसेस को दूसरे लोगों से पूछ सकते हो, बहुत ही मुश्किल है कि वो लोग इन सेंटेंसेस को बना पाएँ। तो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।